परिजनों को इसकी सुचना मिली तो अरोपी मौके से फरार हो गया मासुम को मेडिकल के लिए लिजाए गया जहां उसके साथ बलातकार की पुष्टी हुई है मामले को लेकर DSP हंसराज का कहना है कि बारदात को अंजाम देने वाला गाउं का ही एक अधेड उमर का व्यक्ति है रोपी के खिलाफ तो उसको एक के तहत मामला दर्श कर लिया है और जल भी उसे गिरफ्टार कर लिया जाएगा जजल से जाब टीवी न्यूस के लिए सौनू धनक्तर की रिपोर्ट खर जाएगा गुछ झाल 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 झाल